फ्लिपकार्ट में अगर आपको जॉब पानी है तो आपके पास एक स्मार्टफोन होना चाहिए और आप 12th पास होने चाहिए सिंपल इस रिक्वार्मेंट के साथ आप फ्लिपकार्ट में जॉब कर सकते हो वो कैसे आप यहाँ पे देख लीजे educational qualification जो है आपने 12th पास किया है तो भी आप यहाँ पे अपलाई कर सकते हो basic English आपको आना चाहिए reading, writing और speaking skills होनी चाहिए उसके बाद आपके पास एक स्मार्टफोन होने चाहिए जिसमें internet चालू होना चाहिए बस आप यहाँ पे अपलाई कर दीजे who should apply यहाँ पे बताया गया है flip card में अगर आपको काम करना है तो अब वो कैसे करना है, आप कैसे flip card के इस job को पास सकते हो और आपको application form में क्या-क्या fill up करना है ना इस सारी detail आज के इस वीडियो में रहेगी जहाँ पर आपको अच्छी कासे salary मिल जाती है अब देखें, यह जो job है यहाँ पर apply तो आप free में करेंगे प्लस इसके साथ साथ आपको certification भी यहाँ पे provide किया जाएगा और सारा का सारा चीज यह free में होने वाला है आपको यहाँ पर एक भी रुपया इन्वेस्ट करने का ज़रूरत नहीं है आपको यहाँ पर flip card की तरफ से salary package जो मिलेगा वो लगबग 3 लाग से लेकर 7 लाग तक का starting में रहेगा और उसके बाद अगर आपको flip card से कई और company में जाना है तो आप change भी कर सकते हो अपने कम qualification की वज़े से आप career में कहीं पर अटक जाते हो ना तो flip card जैसी बड़ी company आपको यह job provide कर रही है जहाँ पर आप simply 12th pass भी हो तो apply कर सकते हो और आपके पास इस job के उपर apply करने के लिए simply internet आपके mobile में होना चाहिए बस आपके वास computer नहीं है तो भी चल जाएगा laptop नहीं है तो भी चल जाएगा ठीक है तो दोस्तों बिना किसी तरीके आज की स्वीडियो को शुरू कर देता हूँ और आज की स्वीडियो में मैं आपको समझाऊँगा के कैसे आप without any higher education या फिर without any experience आप Flipkart येसी बड़ी company में apply कर सकते हैं वहाँ पे आप job पास सकते हो और हाँ request है अगर वीडियो पसंद आए तो एक like भी जरू कर दीजे चले देखे कोई भी चीज आप Flipkart से खरीदते हो तो जो product है वो आपके घर में deliver होता है पर warehouse से लेकर आपके घर तक जब वो product आता है ना तो वहाँ पे बीच में बहुत सारे employees जो है न वो काम करते है उस product को आपके घर तक पहुचाने के लिए इसी को कहते है Flipkart का supply chain management और Flipkart क्या कर रहा है आजकल Flipkart जो है ना अपनी supply chain management को improve करने के लिए बहुत सारी jobs opportunity open कर रहा है जहाँ पर candidates को on job training provide की जाते है वहाँ पर आपको पूरा काम सिखाया जाता है और उसके बाद उनी लोगों को select किया जाता है तो यही है वो Flipkart academy program जहाँ पर आप on job training ले सकते हैं फ्री में यहाँ पर registration बिल्कुल भी फ्री हो जाता है यहाँ पर apply करने के लिए देखे दोस्तों आपका qualification जो है ना simply 12th pass आप होने चाहिए या फिर अगर आपने 12th pass नहीं किया है आपने idea किया है तो भी आपका चल जाएगा या फिर आपने किसी भी फिल्ड में diploma किया हुए तो फिर भी आप यहाँ पर apply कर सकते है simply आपको basic English आना चाहिए और आपके पास mobile phone होना चाहिए जिसमें internet चलता हो ठीक है अब देखे apply कैसे करना है और इस course की जो डीटेल है ना मतलब यह जो training program है इसकी डीटेल में आपको यहाँ पर समझा दिता हूँ कि कौन-कौन यहाँ पर क्या-क्या सीख सकता है और यहाँ पर आपको क्या-क्या jobs मिल सकते हैं अब देखें यहाँ पर courses का जो section है ना यहाँ पर अगर क्लिक करते हो तो यहाँ पर लग जार training modules है वेर आउसिंग training module delivery associate training module EDAP मतलब person with disability जो disabled persons होते हैं उन लोगों के लिए भी यहाँ पर training program शुरू किया हुआ flip card ने और wholesale operation associate तो यह 4 training modules है जहाँ पर आपको अलग-अलग चीज़े जो है ना सीखने को मिलती है बिल्कुल भी free में तो आपको यहाँ पर 10-2 मेने का free में flip card के तरब से training program provide किया जाता है उसके साथ-साथ जैसे आपको यहाँ पर certificate मिल जाते है ना training program खतम करने के बाद उस certificate के माधियम से आप flip card में apply कर सकते हो आप चाहो तो किसी और company में जैसे कि Amazon में या फिर Tata में या फिर reliance में भी apply कर सकते है supply chain management में देखे picker, putter, packer, segregator, sorter, quality check, doc management executive, data entry operator, issue resolution, quality check, executive and hub inchar तो यह सारी चीज़े जो है आपको यहाँ पर सीखने को मिलेगी कहाँ पर देखे यह वाला जो first वाला module है warehouseing training module में आपको यह सारी चीज़े सीखने को मिल जाएगी जहाँ पर आप data entry operator भी बन सकते हो ऐसे ही same चीज़ देखे दोस्ता आपको delivery associate module में कुछ चीज़े सीखने को मिलने वाली है आपको जब आप application करते हो तो आपको कौन से module में जाना है न वो आपको select करना है देखे दोस्ता आपको first priority flip card की तरफ से रहेगा जेसे आप यहाँ पर certification program जो है वो complete कर लेते हैं देखे आपको इस तरीके से certificate जो है वो मिल जाता है आप यहाँ पर देख सकते हो flip card का logo आ जाता है और यहाँ पर flip card की जो academy है उसका logo आ जाता है उसके साथ certificate of completion आपको यहाँ पर नाम रहेगा बेसिकली आपको यहाँ पे 3 लाग से लेकर 7 लाग का पैकेज आसानी से मिल जाता है अगर आप यह training program complete करते हो एक successfully ठीक है अब इस training program के उपर apply करने के लिए भी कुछ conditions है मतलब क्या है आपको यहाँ पे application form फिलप करना है condition तो simple है आपके पास 12th pass होना चाहिए और आपको connection जो हो सकता है अब देखें दोस्तों वो कैसे करना है वो आपको यहाँ पे मैं बता देता हूँ on job training जो है आपको वेरहाउस में जाके ही करनी है आप यहाँ पे पूरा का पूरा जो program है ना online नहीं कर पाएंगे यहाँ पे 5 से दीन का जो program है वो आपका initial online रहेगा उसके बा पादियम से आप flip card में apply कर सकते है वहाँ पे आपको 3-7 लाग का package मिल जाता है ठीक है देखें home page में FAQ section दिया गया है जहाँ पर आपके सारे questions के जो है ना answers यहाँ पे आपको मिल जाएंगे आपको सिर्फ no more के उपर click करना है और यहाँ पे देखें दोस्तों eligibility criteria क्या होने व आएंगे post joining related questions जो है ना वो आपको यहाँ पर आएंगे ठीक अब देखें दोस्तों मैं आपको यहाँ पर short में दिखा देता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पर register करना है simply आप यहाँ पर home page में जाईए यहाँ पर home page में आने पर आपको यहाँ पर registration का जो है ना एक section दिखाई देढलेगा जहाँ पर आपको warehouse registration link, delivery associate registration link, EDab registration link और wholesale registration link यह चार आपको यहाँ पर options मिलेगगे जिसमें से आप क्सी भी एक को select कर सकते हो मतलब यह चार जिन में से आप किसी भी एक को सिलेट कर सकते हैं वहाँ पर अपना रेजिटेशन कर सकते हो Simply warehouse registration के उपर अगर आप ट्लिक करते हो तो आपको यह पूरा फॉर्म जो है न वोपन हो जाता है जहां पर आपको अपने पूरी डीटेल हो न डाल दी है basic detail आप यहाँ पर डाल दीजिए उसके बाद address जो है न वो डालना है आपको और qualification जो भी आपने किया होगा वो यहाँ पर फिल अप कर दीजिए जैसे कि 10th है 12th है graduate है आप यहाँ पर डाल दीजिए have you ever work with flip card तो आपको yes 9th में answer देना है Having you ever done any internship विद flip card तो आपको यहाँ पर यहाँ परegt answer देना है अपने कोई इंटर्णशिप किया है क्या फिल फिल चा म किया है क्या अपने अगर delivery boy का भी का म किया है तो आप यहाँ पर yes ढाल सकते हो Are you willing to join the internship outside Of your city तो आप अपने city के बाहर जाके भी यह training program में शामिल हो सकते हो क्या तो यह आपको यहापको यह इसनों में answer देना अगर आप जा सकते हो तो अगर आपके city में यह training program अवेलेबल नहीं है तो आपको अपनी दूसरी city में जाने का भी आपको चांस हो सकता है देखे ट्रैवलिंग का यह फिर रहने का आप आपने जो email address प्रोवाइड किया है फॉर्म फिलप करते वक्त तो आपको यहापे get OTP के उपर क्लिक करना है तो आपको एक email आ जाएगा जिसमें OTP भी आ जाएगा उस OTP को आपको यहापे डाल देना है और submit करना है ठीके सब्मिशन करने के बाद आपको assessment test जो है ना उसका email ला सकता है या फिर इसी के बाद आपको यहापे assessment test जो है ना वो on हो जाएगा और उस assessment test को आपको pass कर लेना है ठीके अब देखे यहाप पूरा detail में वीडियो अगर मैं बनाने चाहूं तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा अगर आप यहाँ पे ज़ाद से ज़ादा comment करते हैं या फिर पूछते हैं कि sir हमें assessment test के बारे में एक वीडियो चाहिए तो उसके उपर मैं अलग से एक वीडियो ज़रूर बना दूँगा अगर मुझे यहाँ पे response अच्छे से आता है तो तो देखे दोस्तों जिन लोगों को यह ज़रूरी लगता है वो इस process को follow करें और जो application form है वो fill up करेंगे उनको जो assessment test आने वाला है उस test को आगर दे सकते हो तो अच्छी बात है नहीं देने आ रहा है आपको कोई questions है तो आप यहाँ पे पूछ सकते हो और अगर आपको इसके उपर वीडियो चाहिए particular separate वीडियो तो उसके उपर मैं वीडियो भी बना द सकते हैं जहाँ पर मैंने ऐसे jobs के उपर भी वीडियो बनाए हुए जहाँ पर simply आप mobile से भी काम कर सकते हो या फिर आप simply image देखके typing का काम है ना वो भी कर सकते हो ठीक तो वो सारे वीडियो जो है ना वो भी मैं उसके उपर वीडियो बनाता हूँ तो उनको चेक उट करने के और ये वीडियो अगर आपको सच में पसंद आया होना तो एक लाइक जोरू कर दिए चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में आज ये वीडियो बस इतना है